सूरत डी एप सीस्ययल मैं अभी वराचा रोर पे सठाना और कामरेश के बीच में हूँ यहां पे डी एप सीस्ययल यानि कि बंबाई डैली गुर्स्टेन के लिए जो स्पेस्यल लाइन बन रहे है उसका ब्रीज बन रहा है मेरे राइट एंड साइड में जो सामने जो फर्फ एट मीटर का है वो ओ डबलुजी काफी कुछ कम्प्रीट है उसको खीच के यहां पर वराचा रोड के उपर यह बिल्कुल वराचा रोड है सठाना से कामरेश जाने वाला इसके उपर खीच के इसके उपर इंस्टॉल करेंगे इसकी तैयारी हो रही है यह प्रिपेरेशन ह प्रिपेरेशन का नीचे टेमपरेशन उसके उपर खीच के पूरा का पूरा ब्रीज इसके उपर लाया ओ जो डबलुजी उसको लाया जाएगा यह एक लाइन का है एक लाइन का यानि की डाउन का है फिर फिर पूरा का पूरा यह डो वाला और एक सेट करेंगे तहिया करे मेरे सामने जिसा दिख रहे हैं वह काम्रेज की हो जाता है यह जो रास्ता जा रहा है वह आगे जाके बिस्तन की हो जाता है फिर में लाइन पर मिक्स हो जाता है सूरत DFCCL में अबी सूरत में वराचा रोड के उपर वालक लसकाना यानि की सठाना से काम्रेज जाने वारे रास्ते में हो यहाँ पर यह दिएफसी सेल यानि की कूश्तेन के लिए जो स्पेस सेल जो अलग लाइन जो बंद रही है उसका ब्रीज तयार हो रहा है उसके लिए यानि कि open web गडर तयार हो रहा है यह दो गडर है दो गडर है पार्थ में एक 72 मीटर का है एक 48 मीटर का है उसको दोनों को यह एक लाइन का यानि कि डाउन लाइन का है उसको बीच में पिलर है वराचरोर के उपर तो उसी के जरी एक बाजू 72 मीटर लगेगा एक बाजू 42 मीटर लगेगा तो यह जो ब्रिज अभी तैयार हो रहा है उसको खीच के एक लाइन के लिए उसको लॉंच किया जाएगा फिर नया ऐसा सैट बनेगा दोनों सैट का उसको फिर खीच के फिर एक बार वहां पर यानि कि वराचरोर के उपर उसको को लॉंच करेंगे घए सकते यह काफी लंबा है काफी मजबूत है के काफी बड़ा प्रूंट oni कि यह को डेखे इसमें आदमी लोग भी क्याम करते दें उसके सामने अभी की साइज अम्रोग इमेजिन कर सकते हैं कि कितना बड़ा ब्रीज है पूरा का पूरा ब्रीज को वराचा रोर के उपर वालक लश्काना पर फीट होगा